वेलकम डो मैं चैनल मेरा नाम विक्रम है और सब्सक्राइब आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो कि यहां पर देख सकते हो आंट्राइट 9Pi के उपर हूँ जो कि 11.0.3.0 का जो कि ग्लोगल स्टेबल वेशन मुझे देखने को मिल जाता है तो यहां पर मैं रूट चेक करके बता देता हूँ जिसे कि मेरा डिवाइस यहां पर रूटेड नहीं है तो अगर आप यहां पर कोई एक गलत स्टेप यहां पर फॉलो करोगे तो आपका जो डिवाइस यहां पर यहां पर कर पाओंगे और पर मॡच रूट यहां पर ऑन्यबल कर पाओंगे उसके बारी में बात करने वाला हूँ तो आपको यहां पर ब्रूट। जैसे कि 100% working method है आपको यहाँ पर safe method है यहाँ पर मैं लेके आया हूँ तो trusted आपको यहाँ पर मैं वीडियोज लेके आता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो अभी जो है यहाँ पर मुझे एमाई का recovery देखने को मिल जाता है तो first आपको यहाँ पर क्या करना है जैसे कि अगर आ बूट लोडर अनलोग कर सकते हो तो बूट लोडर अनलोग करने के बाद अगर आप यहाँ पर इंस्टॉल करना चाहते हो तो first आपको यहाँ पर क्या करना है settings में जाना है about phone में जाने आपको यहाँ पर MIUI version के ओपर click कर लेना है 8 से 10 बार उसके बाद developer options ओपन हो जाएगा जिसी कि यहाँ पर additional settings में तो additional settings में जाना है developer options में जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर developer options को enable कर लेना है और यहाँ पर देख सकते हैं OEM Unlocking जो कि मेरा bootloader already unlock है तो आपको भी bootloader unlock कर लेना होगा तो उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है अपने device को जो fast boot mode में रख अब ही method का है पर step by step क्या क्या method आपको follow करना है वो English में आपको नीचे description में बिल जाएगा जिससे कि आपको Hindi नहीं आता है तो आप English जैसे की language का इंस्तवाल करके आप नीचे description में आपको step by step में बताने वाला हूँ वो step follow करके आप अपने device में TWRB plus root भी यहाँ पर install कर सकते हो तो यहाँ पर देख सकते हो मैं आ चुका हूँ fastboot mode में उसके बाद यहाँ पर मैं कर लेता हूँ जिससे की connect PC से तो यहाँ पर देख सकते हो मैं मेरे device को यहाँ पर PC से connect कर लेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो मैं कर चुका हूँ और यहाँ पर मैं आ चुका हूँ PC क के अंदर आपको यहां पे फाइल देखने को मिल जायगा जिसके description में आपको इसका link भी देदूंगा आपको इसका डाउनलोड कर लिए इसको जैसे कि तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, fast boot devices type करना है, इसे कहा होगा आपका device connected है, नहीं है, आपको पता चल जागा, जीसे कि देख सकते हों मेरा device हे आपके connected है, अगर एक random number आप देख पाते हो, तो इसका मतलब आपका device हे आपके connected है, उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है और एक step follow कर लेना है इसे की fast boot fast boot space देना है उसके बाद fast boot flash और space देना है recovery आपको type करना है और एक बाद आपको यहाँ पर space देना है उसके बाद जो recovery आपने यहाँ पर देख सकते हैं तो इसको क्या कर veux? आपको यहाँ पर एक बार click कर लेना है उसके बाद आपको simple enter कर लेना है तो यहां पर देख सकते हो, जो PC का work ता है, आप पर कतम हो चुका है, जैसे कि यह flash होगा, flash होने के बाद अपनी device को आप disconnect भी कर सकते हो, जैसे कि देख सकते हो, तो flash successful हो चुका है, जैसे कि आप चुका है, जैसे कि notification आप देख सकते हो, तो अपनी device को यहां पर PC से disconnect कर लिजि तो PC का work यहां पे खतम हो चुका है, अभी जो work है यहां पे फोन में आपको कर लेना है, तो यहां पे देख सकते हैं, फोन में आपको क्या करना है, जैसे कि यह method थोड़ा आपको ध्यान से कर लेना है, जैसे कि यहां पे bootloop का chances रहता है, bootloop actual में यहां पे नहीं होगा, अगर आ तो आपको first यहां पे का करना है, जैसे कि power button plus volume up button, दोलों को present hold करना है, जैसे कि आपको यहां पे hold कर लेना है, जब तक आपका device off न हो जाए, तो यहां पे देख सकते हो, hold कर लीजिए, continue, तो यहां पे वही, okay device off हो चुका है, तो यहां पे देख सकते हो, power button को आपको release कर दे ना है continuously volume up बटन को यहाँ पर hold करें जैसे कि red below को एक बार दिखा उसके बाद और एक बार आपको यहाँ पर off होना चाहिए आपका phone off हो के और एक बार blink होगा तो आपको यहाँ पर इस बटन को भी यहाँ पर release कर देना है तो यहाँ पर देख सकते हो आच चुका है यहाँ पर मैं आ चुका हूँ तो उसके बाद आपको यहाँ पर main main step follow कर लेना है जैसे कि अपनी device में तो यहाँ पर मैं फॉलो कर लेता हूँ main main step तो यहाँ पर देख सकते हो मैं TWRP में बूट कर चुका हूँ तो यहाँ पर main main step बताऊंगा जैसे कि TWRP में ही और route करने का step आपको यहाँ पर TWRP में ही मिल जाएगा यहाँ पर वह भी आपको यहाँ पर मैं बता जेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो TWRP में बूट हो चुका हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है first आपको यहाँ पर advance में जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर close AVB 2.0 इसको यहाँ पर click कर लेना है first वाला choose कर लेना हो उसके बाद यहाँ पर swipe to confirm कर लेना है तो यहाँ पर देख सकते हो confirm करने के बाद home पर आना है उसके बाद आ प्यांसे ए-step कर लेना है तो यहाँ पर फिर से आपको advanced में जाना है उसके बाद आपको इहाँ पर file manager में जाना है एक file को आपको delete करना है तो उसके लिए आपको पर फिर से home पर आ जाना है उसके बाद advance में जाना है यहाँ पर आपको install root कर लेना है तो यहाँ पर आपको confirm to install कर लेना है यहाँ पर देख सकते हो इस method में जो यहाँ पर install भी हो जाएगा आपका root हो जाएगा और permanent twrp होगा जिसे कि इसके अंदर आपका data भी erase नहीं होगा एक perfect method यहाँ पर मैं आपके लिए लेके आया हूँ जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर system reboot कर लेना है तो यहाँ पर मेरा device bootlib भी नहीं होगा जिसे कि यहाँ पर मैं तीन बार ट्राइ करके आप लोगों के लिए वीडियो लाया हूँ जिसे कि आक्च्वल में तीन बार ट्राइ करया हूँ उसके बाद यहाँ पर मैं फाइनल वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ Redmi Note 8 Pro के related बहुत सारे वीडियो बनार के बताने वाला हूँ तो एक्च्वल में वेट करना हूँ जिसे कि यहाँ पर मैं नेक्स्ट वीडियो बताऊँगा और एंस वोगों सिर्कवरी के बारे में तो TWRP भी यहाँ पर मिनिट हुआ है कि वो भी आपको यहाँ पर चेक करके बदा देता हूँ तो recovery में जाने के लिए आपको यहाँ पर power button plus volume of button दोनों को press and hold करना है आपका phone off होते ही आपका power button को यहाँ पर release कर देना है तो थोड़ा टेम hold कर लिए जैसे कि phone off हो चुका है उस इसके बाद automatically आपका phone TWRP में boot हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हो TWRP भी permanent हो चुका है आपको यहाँ पर safe method है आपके लिए यहाँ पर लेके आया हो तो सभी method यहाँ पर मैं description में type करके भी बता दूंगा जैसे कि वहाँ पर जाके देखके जो है आप यह method follow करके अपने device म इंस्टॉल कर सकते हो तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लेजाबने चनल को सबस्ट्राइब कर लिजे बहुत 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 दन्यवाद